विल्कम तू अभी पीडिया यूट्यूब चैनल पावर बाय अभी मन्यू आईएस तो फ्रेंज जैसे कि आप सब जानते हैं हमारी यूट्यूब सीरीज दो चल रही है वो हम डिसकस कर रहे हैं यहां पर और यह है हमारा परस्नालिटी नियूज जो हम डिसकस करते हैं और हमारा ट्राय जो है वो यह रहता है कि हम आपको प्री और मेंज दोनों के पॉइंट ऑग यू से जो है पॉइंट बताएं कि क्या आपके लिए एक्जाम में इन परस्नालिटी से इंपॉर्टेंट है ठीक है तो फ्रेंज आपको एक मैं चीज और बताना चाहता हूँ कि हमारा यूट्यूब शेडूल तो हमारी कॉमिनिटी पोस्ट पर अवेलेबल रहता ही है उसके साथ साथ आप अगर हमारे जो वीडियो है उसकी डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो आपको हमारे अभीपीडिया पोर्टल का जो है लिंक मिलेगा इस अभीपीडिया पोर्टल के लिंक पर आप जाकर आपको बहुत सारा जो है study material, study resource, free of cost मिल सकता है जैसे current affairs, practice questions ठीक है आपको सिर्फ register करना होगा तो एक बार आप इस अभीपीडिया पोर्टल पर जाकर भी देखी आपकी preparation में काफी जादा आपको यह प्रोवाइड करेगा ठीक है तो friends आज हम जिस personality के बारे में discuss करने जा रहे हैं वो उनका नाम आपने कभी ना कभी अपने जीवन में जरूर सुना होगा कुछ ना कुछ पढ़ा भी जरूर होगा and that is Swami Vivekanand तो Swami Vivekanand के बारे में आज हम जो है थोड़ा सा detail में देखेंगे और Swami Vivekanand की जब हम पढ़ाई करेंगे अभी तो हम सबसे पहले देखेंगे इनकी early life की कैसे Swami Vivekanand का जनम हुआ और कैसे Swami Vivekanand की life में जो जो चीजे आई उनके birth से related फिर कैसे उन्होंने spiritual जो knowledge है वो gain की और कैसे वो एक नरेंदरनात से Swami Vivekanand बने तो वो वाला सफर हम यहाँ पर समझने की कोशिश करेंगे ठीक है और फिर हम उनकी जो most जो famous है जो जिसने Swami Vivekanand जो सबसे जादा दुनिया भर में famous हुए जो उनकी world parliament of religions की जो चिकागो में उन्होंने speech दी थी 1893 में उसको भी हम उसके भी important points पर देखेंगे कि उन्होंने अपनी speech के तुरू क्या highlight करने भी कोशिश की थी स्वामी Vivekanand जो है दोस्तों उन्होंने बहुत ही जादा youth के उपर जो है impact उनका रहा है youth के उपर उन्होंने काफी जादा focus किया इसी वज़े से उनका जो date of birth है that is 12th Jan 12th Jan जो इनका date of birth है इसको हम celebrate करते है as national youth day national youth day की form में हम इनके जनम दिन को celebrate करते हैं ठीक है तो स्वामी Vivekanand ने हमेशा ये बात किये कि आपको weak को strength देनी है आपको खुद को strength देनी है ठीक है तो इसी चीज़ को दरशाते हुए स्वामी Vivekanand की एक बहुत famous quote है जो you will be कि जो आप सोचते हो कि आप क्या हो अगर आप यह सोचते हो कि आप weak हो तो आप weak ही बनोगे और अगर आप यह सोचते हो कि आप strong हो तो आप strong बनोगे ठीक है तो यह सारी जो काम है यह सोच का है ऐसा नहीं है कि भगवान ने आपको कमजोर या strong बना कर बेजा है यह सारा जो है आपकी सोच के उपर depend करता है clear चलिए तो शुरू करते हैं स्वामी विवेकानन के बारे में सबसे पहले early life देख लेते हैं स्वामी विवेकानन की तो स्वामी विवेकानन जब उनका जनम हुआ तो उनका जो नाम रखा गया था that was नरेंदर नात्थ दता और इनकी जनम ती थी है 12th Jan 1963 sorry ये 1963 नहीं होगा ये 1863 होगा फ्रेंच ठीक है 1863 हाँ पर आएगा तो 12th Jan 1863 को इनका जनम हुआ इनके पिता जी जो थे जिनका नाम था विश्वनात्थ दत ये attorney थे Calcutta High Court में ठीक है अब UPSC Civil Services में पिता का नाम या माता का नाम पूछ लिया जाता है तो पिता का नाम यहापर क्या था आपके विश्वनात्थ दता और ये क्या थे ये attorney थे Calcutta High Court में उसके बाद अगर मैं बात करूँ मदर की माता जी की तो इनकी माता जी का नाम था भुबनेश्वरी देवी और ये एक housewife थी अगें जो आपके state level के exams होते हैं या बाकी के exams होते हैं उनमें इस तरह के facts पेंबार पूछ ले जाते हैं और स्वामी विवेकानन्द की जो overall personality है उसमें इनके parents का बहुत बड़ा हात्रा उन्होंने बहुत major role जो है स्वामी विवेकानन्द की personality को mold करने में play किया ठीक है क्योंकि एक learned family थी जैसे कि आपने देखा कि बिशवनाद दता जो थे जो भी विवेकानन जी के पिता जी थे वो एक attorney थे तो इन्होंने अपने बेटे को भी अच्छे से बढ़ाया लिखाया और इनकी personality को अच्छे से shape किया उसके बाद है कि हम स्वामी विवेकानन्द की education की बात करें तो स्वामी विवेकानन्द की जो preliminary education ही थी वो इश्वर्चंद्रविद्या सागर्स metropolitan institution में हुई थी ठीक है जो अपका Calcutta में था और इनकी graduation भी Calcutta में ही हुई आज फिल्ड में इन्होंने graduation की इस्वाम Presidency College थी कि जो Calcutta का Presidency College था वहां से इन्होंने graduation उसके बाद 20 साल की उमर तक पहुंचते पहुंचते जो स्वामी विवेकानन्द थे उन्होंने western philosophy की जो सारी logic है उसको master कर लिया था और इनके जो interest थे वो किस तरफ थे इनके interest अगर आप देखें religion में इनका बहुत ज़ादा interest था history में, social sciences में, art में, literature में, पुरानास, वेदास और उपनिशाज में जो है स्वामी विवेकानन्द का बहुत ज़ादा interest जो है दोस्तो रहा अब अगर मैं बात करूँ spiritual journey की जो journey आपकी अगर मैं यहाँ पर term यूज करूँ from नरेंदर नाथ दथ तू स्वामी विवेकानन्द अगर मैं इस journey की बात करता हूँ ठीक है तो वो क्या journey थी? वो spiritual journey क्या थी? तो 1887 में पहुंचते पहुंचते इन्होंने formally परंड लिया सन्यास लेने का ठीक है और यहाँ से इनको स्वामी विवेकानन्द के नाम से जाना जाने लगा ठीक है अब 1888 में जो आपके स्वामी विवेकानन्द थे उन्होंने ये decide कि वो इंडिया को explore करेंगे और इंडिया में पूरे हिंदुस्तान में जो उनके spiritual गुरू थे रामकृष्ण परमाहंस इनके जो messages हैं उनको फैलाएंगे तो स्वामी विवेकाननने पूरे हिंदुस्तान के भ्रह्मन पर वो निकल पड़े और पैदली वो निकल पड़े जो है उन्होंने दान रचना लेकर अपना सारा गुजारा किया और लिटरली उन्होंने एक मौंक की लाइट जो है वो जी ठीक है हम आगे चलकर जब modern इंड इन हिस्ट्री में हम महात्मा गांधी की बात करते हैं गांधी जी की हम बात करते हैं तो गांधी जी ने भी आपके पहले नैशनल जो आपका freedom struggle था उसकी command संभालने से पहले पूरे हिंदुस्तान की जर्नी की थी तो वही चीज स्वामी विवेकाननन ने भी हाँ पर की अब same and decognition की बात करें कि जो स्वामी विवेकानन हैं उनको इनका ये जो current fame और मिला वो कहां से मिला मेंली वो मिला अपकी 1893 में जो world parliament of religion हुई थी शिकागो में वहाँ पर स्वामी विवेकानन जो है इंडिया को और Hinduism को उन्होंने रिप्रेजेंट किया और इनकी यहाँ पर ज इंडिया विवेकानन हैं उन्होंने अपनी स्पीचिस से इस धार्वना को बदलने की कोशिश की तो शिकागो में रहने के बाद शिकागो में भापर जाने के बाद स्पीच देने के बाद कुछ 3 साल तक स्वामी विवेकानन ने विदान्ता फिलोसफी को अमेरिका और लंडन में spread किया उसके बाद वो हिंदुस्तान लोटे और 1897 में उन्होंने रामकृष्ण मठ जो है वो फाउंडेशन रखी और एक रामकृष्ण मिशन की फाउंडेशन रखी क्यालकटा में और 1898 में इन्होंने बेलूर मठ की establishment की अब ये बेलूर मठ जो है ये आपका current day बांगलादेश में है ठीक है ये आपको याद रखना है कि बेलूर मठ कहाँ पर है अब ये आपका बांगलादेश में है क्लियर 1899 में ये दुबारा से वेस्ट में गए दुबारा से लंडन गए और 1900 में इंडिया बापिस आए और इनकी जो डेथ है काफी छोटी उमर में इनकी जो डेथ हो गई थी ठीक है 40 years की एज में इनकी डेथ हो गी थी तो 4 July 1902 को बेलूर मठ में ही स्वामी विवेकानन ने अपने प्रांत त्याग दिये तो ये था इनका chronology of life अब देखते हैं स्वामी विवेकानन से related कुछ दूसरी aspects अगर हम मैं बात करूँ कि जो विवेकानन की ideology थी तो उस पर किसका influence था सबसे जादा किन-किन चीजों का influence था सबसे पहले तो जो विवेकानन थी अगर आप उनकी thinking में जाएं और उनकी जो है टेक्स पड़े हैं उनकी जो स्पीचिस है वो सुने तो आपको दिखेगा कि बुद्धिष फिलोसफी का भी काफी जादा influence था उनके ओपर भागवत गीता का काफी influence था and ultimately he was greatly influenced by his teacher Swami Ramanand Ramakrishna Paramahans ठीक है जिनों ने इनको सिखाया विवेकान इनको सिखाया the need for spiritual discipline and thinking तो ये सारा ज्यान जो है Swami Ramakrishna Paramahans ने दिया और Swami Ramakrishna Paramahans के बाद विवेकानन जो है उनकी ideology को spread करने के लिए कि Ramakrishna Maath और Ramakrishna Mission की भी foundation रखी ठीक है अब भगवान में क्या belief था Swami विवेकानन का भगवान में क्या belief था स्वामी विवेकानन का मानना था कि भाई अगर आप spirit के truth में मान रहे हो और universal universe के truth में मान रहे हो कि भाई universe है तो आप भगवान का truth deny नहीं कर सकते या तो आप मानी न मैं मान रहे हो, तो God में भी आपको मानना पड़ेगा और Swami Vivekananda ने यह कहा कि कुछ लोग कहते हैं कि हमने भगवान को देखा नहीं, हमने भगवान को महसूस नहीं किया, तो हम Heavenly को कैसे मानें, तो Vivekananda नि Vivekananda का ये मानना था कि अगर आप चाहें, अगर आप पूरी शर्द्धा से काम करें तो it is possible कि आप एक God को experience कर सकें, उनको feel कर सकें ठीक है, तो ये जो है विवेकानन्द का भगवान में उसके बाद अगर मैं religion की बात करूँ तो according to विवेकानन्द जो religion है आपका, ये सिरफ कोई doctrine नहीं है या कोई theory नहीं है, ठीक है religion के सहारे ही, इनसान जो है अपने अंदर का best और अपने अंदर की strongest powers को realize कर सकता है अगर इनसान कोई religion को follow कर रहा है तो वो उसको help करता है अपने best और strongest powers को realize करने में ठीक है, और इनका ये भी मानना था दीखिए, जो स्वामी विवेकानन थे वो कभी भी उन्होंने जो है intolerance की बात नहीं की हमेशा उन्होंने tolerance की बात की ठीक है, और उनका ये मानना था कि जो ये दुनिया है जो एक धरम दुसरे धरम को accept नहीं कर रहा है या एक धरम दुसरे धरम को tolerate नहीं कर रहा है ये सबसे बड़ा misfortune है इस दुनिया का ठीक है, ये सबसे बड़ा misfortune दुनिया का है and he advocated the world of universal oneness ठीक है, कि ठीक है, अब अलग-अलग religions को follow कर रहे हैं आप अलग-अलग धरमों को, अलग-अलग संप्रदायों को follow कर रहे हैं पर आप दूसरे जो बाकी के religions हैं उनको intolerant मत कीजिए उनको भी tolerance से देखिए और इससे क्या होगा, एक universal oneness create होगी और एक cosmopolitanism का concept जो है, दुनिया में आएगा ओके, चलिए अब स्वामी विवेकनन्द की अगर हम आगे philosophy देखें तो स्वामी विवेकनन्द की अगर हम philosophy को describe करें तो हम उसको as a spiritual inquiry describe कर सकते हैं ठीक है, वो एक inquiry की zeal थी और spirituality is the only truth जो है आपके स्वामी विवेकनन्द, जो हैं वो मानते थे and विवेकनन्द always believed in the singularity of truth कि सच हमेशा एक होता है ठीक है, ऐसा नहीं है कि यह बहुत सारे सत्य हो सकते हैं सच हमेशा एक होता है उसके बाद स्वामी विवेकनन्द ने जैसे कि मैंने आपको पीछे बताया कि he believed in the भगवद गीता, भगवद गीता का बहुत सारा influence था तो स्वामी विवेकननन्द का यह मानना था कि जो आपका soul है, जो आपकी भगवद गीता है वो भी यही बोलती है ना कि आत्मा जो है वो तो immoral है, ठीक है उसको ना कोई मार सकता है, ना कोई जला सकता है, ना कोई काट सकता है गीता में कृष्ण ने यही बोला है तो सेम से स्वामी वेकानन ने भी हाँ पर बोली कि जो आपका सोल है that is immortal उसको आप नहीं मार सकते ठीक है यह स्टार्ट होता है फिर रीबर्थ होता है और यह end ultimately जो यह सोल है इसका बर्थ और रीबर्थ का जो concept है वो तभी खतम होगा स्वामी विवेकानन के उपर ओके अब सोशल रिफॉर्म के लिए स्वामी विवेकानन ने बहुत काम किया तो उनके क्या आइडिया से स्वामी विवेकानन के सोशल रिफॉर्म के लिए तो अगर आपके वाली जो इनकी कोट है स्वामी विवेकानन का arrive awake and stop not till the goal is reached ठीक है उ आइडियाज है सोशल चेंज के उपर ठीक है अब स्वामी विवेकानन का यह मानना था कि आप सोशल चेंज के लिए सिरफ उपर से लिपा-पुति मत कर दीजिए ठीक है सुपरफिशल नहीं होना चाहिए सोशल रिफॉर्म जो है वो एक वाइडर कंसेप्ट है और आपको स साइटी को उसके लिए रिफॉर्म करना पड़ेगा ठीक है सिरफ सरकार के कोई रूल बना देने से या लौ बना देने से सोशल रिफॉर्म नहीं आएगा तो साइटी को उसके लिए इंप्रूव करना होगा और इसी सोशल रिफॉर्म के लिए स्वामी विवेकानन ने पू वो तो long lasting reform नहीं हुआ ना, long lasting reform कब होगा, जब society की ही thinking change हो जाएगी, ठीक है, उसके बाद जो आपके स्वामी विवेका नंत है, इनका deep faith था इंडिया की spiritual power में, ये हमेशा कहा करते थे कि इंडिया has a great spiritual power, ठीक है, और विवेका नंत ये भी बोलते थे कि जो ये आपके social reforms हैं, ये इंडिया की spirituality के उपर ही based रहेंगे, ठीक है, तो अगर इंडिया को आपको socially reform करना है, तो पहले आपको ये इंडिया को spiritually reform करना पड़ेगा, ठीक है, spiritual reforms आपके लिए बहुत ज़रूरी हैं, ताकि आप social reforms के लिए आगे काम कर सकें, स्वामी विवेकानन जो थे दोस्तों, उनका ये भी मानना था कि जो Indian society थी, उसमें willpower की कमी थी, और जो Indian society के जो दुख थे उस समय के, कलोनियलिजम के समय के, उन दुखों का कारण ये जो willpower की कमी थी Indian society में वो ही था, ठीक है, और हमेशा इसी लिए ये क्या बोला करते थे कि जब तक लोग जो हैं खुद से अपनी problems को solve करना नहीं शुरू करेंगे तब तक कोई भी improvement आपको देखने को नहीं मिलेगी इन्होंने social reformer के भी कुछ features बताया स्वामी विवेकानन ने स्वामी विवेकानन का ये कहना था कि जो आपका social reformer है उसको deep empathy होनी चाहिए society के लिए ठीक है society के लिए एक feeling होनी चाहिए उसके अंदर ठीक है और social reform के लिए जो आपके स्वामी विवेकानन थे वो youth के उपर बहुत जादा depend करते थे स्वामी विवेकानन का ये मानना था कि जब तक youth जो है वो अपने comforts को sacrifice नहीं करेगी तब तक इंडिया दुबारा से दुनिया में अपनी जगा नहीं हासिल कर पाएगा ठीक है आप अभी भी देखते हैं हम बात करते हैं demographic dividend की हम इतनी जादा demographic dividend की क्यों बात करते हैं कि भा स्वामी विवेकानन अपना confidence दिखाते थे इसी वज़े से जो इनका जनम दिन है 12 जन्वरी उसको हम as a national youth day celebrate करते हैं और जो विवेकानन थे वो बड़ा clean messages जो है वो youth को देना देना चाते थे कि भाई अपनी life में risk लेने से मड़र हो ठीक है take risks in your life if you win you may lead अगर तुम जीते नहीं है कि बिल्कुली तुमारी जिंदगी खतम हो गई तुम दुसरों को guide कर सकते हो आगे success के लिए ठीक है बहुत से बच्चे जब UPSC के तैयारी शुरू करते हैं दोस्तों ठीक है तो जब हम तैयारी शुरू करना करते हैं तो बीच विच में हमें discouragement चाती रहते हैं कि म हमने एक attempt दिया उसमें हमारा नहीं paper clear हुआ तो दूसरे attempt के समय दूसरे attempt के लिए जाते समय हमारे मन में बहुत सारे thoughts आते हैं कि हमारा paper होगा या नहीं होगा मैं नहीं बना तो क्या होगा आप यह मत सूचिए आप अपनी life में risk ले लिए अगर आपको is बनना है तो आप र competition है ज़रूरी नहीं है कि आप चाहे जी तोड से भी जान लगा कर भी मेहनत कर दो ऐसे ज़रूरी नहीं है कि आप IES बनो क्योंकि और भी लोग मेहनत कर रहे हैं किस्वे और की मेहनत के अपता आप से जाधा हो तो वह बन गया IES आप नहीं बन पाए कोई बात नहीं लेकिन रिसक तो लेना पड़ेगा ना लाइफ में अगर आप यह सोचो कि यहार मैं नहीं बनाएगा मेरा यह है साल लग जाएगा वो लगजाएगा इतनी महनत करके भी मेन नहीं बना तो क्या फाइदा ऐसे वैसे तो वो तो रहे हैं बहुत ज़रूरी है यह स्वामी विकान्ण उसको clear message देते थे ठीक है स्वामी विवेकानन का ये भी मानना था कि social change आने के लिए पहले लोगों की ideology को change होना पड़ेगा ideological change बहुत ज़्यादा जुरूरी है ठीक है अगर आपको superstition change करना है caste system की rigidity को change करना है तो उस सब के लिए important है कि आप ideological change लेकर आएं ठीक है और विवेकानन ने ये भी बोला कि अगर आपको इंडिया को transform करना है तो किसी एक class या किसी एक धरम के लोगों को change करने से कुछ नहीं होगा जब तक हिंदुस्तान में जितने धरम के लोग हैं जितने संप्रदायों के लोग हैं जितने जाती के लोग हैं वो तब तक जब तक साथ में मिलके काम नहीं करेंगे तब तक जो ये social change है ये incomplete ही रहेगा कभी भी ये complete नहीं होगा तो ये स्वामी विवेकानन का यहाँ पर मानना था clear तो इसी वज़े से स्वामी विवेकानन ने हमेशा try किया कि वो हर तरह के लोग चाहे वो youth हो woman हो, poor हो, worker हो, peasant हो सबको उन्होंने एक साथ जोडने की कोशिश की and he became the first religious leader to claim the neglect of masses as the major reason for the country's breakdown जो masses को neglect किया गया हिंदुस्तान में, भागीदारी में तो उसी की वज़े से हिंदुस्तान जो है, वो एक breakdown सफर कर रहा है, ये स्वामी विवेकानन का यहाँ पर कहना था, okay? I think यहाँ तक आपको कोई doubt किसी को होना नहीं चाहिए चलिए, तो friends अब बात करते हैं Parliament of world religions की जो आपके स्वामी विवेकानन ने शिकागो में attempt किया था, 1893 में ठीक है, जिससे इनको freedom, जो है, famous जादा ये international level पर हुए तो इनकी speech के कुछ हम selected points हम यहाँ पर देखते हैं तो स्वामी विवेकानन ने कहा कि I am proud to belong to a religion यहाँ पर अपने religion की इन्होंने बात की जो Hinduism, which has taught the world both tolerance and universal acceptance तो यहाँ पर इन्होंने दिखाया है कि Hinduism है, it talks about tolerance वो सारे धर्मों को tolerate करने का concept और universal acceptance की बाते करता है ठीक है, हम सिरफ universal toleration के में नहीं मानते, बट हम यह भी मानते हैं कि जो सारे religions हैं वो सब के सब सच हैं, हम यह नहीं बोलते कि कोई एक particular religion गंदा है या बुरा है या जूटा है हम सारे religions की सच्चाई में जो है विश्वास रखते हैं and he said that I am proud to belong to a nation which has sheltered the persecuted and the refugees of all religions and all nations of the earth कि दुनिया में जहाँ पर भी जो भी persecuted हुआ किसी भी धर्म का किसी भी संप्रदाय का तो उसको हिंदुस्तान ने शरण दी ठीक है यह concept जो है स्वामी विवेका नन ने जो है वो दिया था हिंदुईजम का tolerance का ठीक है तो आप quote कर सकते हैं आप यह सब बाते अगर आपसे सवाल UPSC मेंस में intolerance के उपर आपसे कोई सवाल पूछ लेता है ठीक है या आपका जो है व्यू आपसे जानना चाहता है refugee का जो आपका issue चलता रहता है ठीक है रोहिंग्या crisis जो चल रहा है उसके उपर अगर आपके views मांगता है तो आप quote करके जो है स्वामी विवेकानन को quote कर सकते हैं हमारी यह ideology रही है which has been also highlighted by स्वामी विवेकानन in the Parliament of World Religions in 1893 तो आप ऐसे quote कर सकते हो ठीक है चलिए उसके बाद अगर आप देखें I am proud to tell you that we have gathered in our bosom the purest eminent of Israelis अब यहाँ पर स्वामी विवेकानन उसी speech को continue करके बोल रहे हैं जो इन्होंने refugees किया पर बात की कि हमने इस्राइल से आये लोगों को शरनाग दिया सद्रन इंडिया में आप सब जानते हैं जब Roman tyranny ने इनको destroy कर दिया था और इन्होंने Zoroastrians का example लिया कि Zoroastrians को हमने अपने आपर शरन दी ancient times में तो यह सारी बाते जो है Swami Vivekananda ने as an example quote की इस conference में साथ ही Swami Vivekananda ने यह भी कहा कि भाई अगर कोई यह सोचता है कि भाई अगर किसी एक religion के destruction से दूसरे religion का भला होगा तो उन्होंने का that brothers, yours is an impossible hope कि तुमें एक impossible hope सोच रहे हो अगर आप यह सोच रहे हो कि कोई Christian Hindu बन जाए ठीक है कि भाई अगर मैं यह सोचू कि कोई Christian Hindu बन जाए तो मैं ऐसा नहीं चाता भगवान बचाए या कोई Hindu बुद्धिश बन जाए ठीक है तो यह सब चीजे हमें नहीं चाहिए हम यह ऐसी religious convertibility की बात नहीं करते क्योंकि हम तो हर धरम में मानते हैं यहाँ पर अब स्वामी विवेकांदर ने कैसे example लिया कि भाई देखो कोई seed है उसको तुम ground में जो है प्लांट करते हो ठीक है जमीन में उसमें हवा आती है ठीक है उसको आप पानी देते हो तो क्या seed जो है वो अर्थ बन जाता है जिसमें आपने उसको बोया है या वो हवा बन जाता है या वो पानी बन जाता है वो एक प्लांट बनता है वो अपनी एक individual identity गेन करता है ठीक है तो ऐसा नहीं है कि आप किसी एक धर्म को कोई दुसरा धर्म कनवर्ट कर दे ठीक है भई सीड को अर्थ ने अर्थ बना दिया या हवा ने हवा बना दिया नहीं वो एक प्लांट बना तो वैसे ही जो different religions है आप उन religion से चीज़े सीखिए उनमें जो अच्छी बाते हैं उनसे सीखिए पर उसका मतलब यह नहीं है कि एक जो Christian है वो Hindu बन जाए या वो Buddhist बन जाए तो यह जो concept है यह नहीं चलेगा आप सीखिए एक दुसरे धर्म से यह चीज़ जो है स्वामी विवेकानन ने आपको समझाई कि एक दिन ऐसा आएगा जब हर धर्म जो है यह कहेगा कि आप लडो मत आप एक दुसरे की help करो ठीक है अपने हर धर्म यह कहेगा कि आप हर धर्म का अच्छा point उठाएं ठीक है assimilate करें उसके अच्छे points को अपने अंदर ना कि उसको destroy करें और harmony और peace से रहें ना कि dissension से तो यह जो है स्वामी विवेकानन के ideology थी regarding religion अब question की form में देखने थे हैं कि चलो इतनी सारी जो हमने पंचायत करी अगर यह question की form में किस तरह से UPSC पूच सकता है तो which of the following statement is true about स्वामी विवेकानन यहाँ पर पूच्छा गया है statement number one अब देखो यहाँ पर पहली statement जो है यहाँ पर 12th January 1893 अब कई बार पहले ऐसे questions नहीं आते थे पिछले 2-3 साल में लेकिन UPSC कई बार बहुत छोटे छोटे facts में भी mistakes छोड़ कर और आपको फसा देता है अब यहाँ पर अगर आप देखो और यह fact ऐसा है कि UPSC assume करेगा कि आपको पता होगा 1893 is very famous क्योंकि इस 1893 के year में Chicago में आपने world religion of parliament में विवेका नंद में speech की थी तो जाहिर सी बात है कि जनम तो नहीं हुआ होगा तो जनम जो है वो 1863 में हुआ था ठीक है तो इसी वज़े से यह सिर्फ साल की वज़े से स्टेटमेंट गलत हो गई बाकी सब ठीक है 12 जनवरी को हम National Youth Day celebrate करते हैं बिल्कुल सही है दूसरा विवेका नंद believed in superiority of Hinduism over the other religions तो अभी हमने देखा अभी देखा कि विवेका नंद ने कभी नहीं का कि कोई धर्म केशी और धर्म से सुपीरियर है विवेका नंद ने हमेशा यह का कि आप दुसरे धर्मों से सीखते रहें तो यह स्टेटमेंट भी आपकी जो है गलत हो जाती है उसके बाद विवेका नंद डाइट during his visit to London नहीं विवेका नंद 1899 में दुबारा लंडन गए थे पर जब वापिस आ गए थे लंडन से उसके बाद 1902 में उनकी वेलूर मठ में डेथ हुई ठीक है इंडिया में ही डेथ हुई तो यह थर्ड स्टेटमेंट भी आपका गलत है तो यहाँ पर जो सही जवाब हो जाएग तो आप वहाँ पर आपके ethical concerns में आप लिख सकते हो, quote कर सकते हो स्वामी विवेका नंद को, ठीक है religious intolerance या इन सब चीजों में आप स्वामी विवेका नंद को बहुत अच्छे से quote कर सकते हो, तो अभी के लिए friends इतना ही, फिर मिलेंगे किसी दूसरी personality के साथ, I hope आपको यह session पसंद आया होगा, तो please like जरूर कीजेगा और share भी जरूर कीजेगा ताकि दूसरे लोगों तक भी यह पहुंच सके, और हमारे अभी PDA के YouTube चैनल को subscribe कर लिजेगा ताकि आपको ऐसी knowledgeable videos मिलती रहे, thank you very much, all the best and bye bye